नमस्कार दोस्तों, technical74k चैनल में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपका जो भी Facebook प्रोफाइल है उसको जो है आप पेज में कैसे कन्वर्ट करेंगे, सब कुछ डिटेल जो है आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो वीडियो में बने रहिए। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं लेके चलता हूं अपने मोबाइल के। सो गाइज, हम आ गए हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और मैं दिखाता हूं आप जो है Facebook प्रोफाइल को आप पेज में कन्वर्ट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे Facebook प्रोफाइल को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो राइट साइड में ऑप्शन है थ्री डॉट का, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका प्रोफाइल का यहाँ पे ऑप्शन शो होने लगा है। सिंपली आपको जो है थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप जो है सिंपली आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपका फेसबुक प्रोफाइल सेटिंग है आप यहाँ से देख सकते हैं। और नीचे एक ऑप्शन होगा turn on professional mode, तो सिंपली आपको turn on professional mode वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो भी एलिजिबिलिटी यहाँ पे शो होने लगेगा और टर्न ऑन पे आपको रीड करके यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप टर्न ऑन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी आपका प्रोफाइल है वो पेज में कन्वर्ट हो जाएगा और उससे जो है आपका अर्निंग स्टार्ट हो जाएगा। तो सिंपली आपको टर्न ऑन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी फेसबुक का आपका प्रोफाइल है यहाँ पे जो है पेज में कन्वर्ट हो चुका है और यहाँ से जो है आपको डिटेल को यहाँ से फिल कर लेना है। तो यहाँ से मैं अपने डिटेल्स को यहाँ से फिल कर लेता हूँ और यहाँ पे क्रिएट ए न्यू, यहाँ पे जो है आपको सिंपली एक पोस्ट करना है। पोस्ट करने के बाद जो है आपका जो भी प्रोफाइल है वो आप देख सकते हैं यहाँ से वो पेज में कन्वर्ट हो चुका है। और इस तरीके से आप अपने बायो को यहाँ पे ऐड कर लेंगे और आपका जो भी प्रोफाइल पिक्चर है और कवर पिक्चर है यहाँ से ऐड कर लेना। ऐड करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सी डैशबोर्ड और आपका जो भी फ्रेंड्स है वो फॉलोवर में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं थ्री के फॉलोवर्स और सी डैशबोर्ड का ऑप्शन आ चुका है। इस तरीके से जो है आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को आप जो है पेज में कन्वर्ट करके इसे अर्निंग स्टार्ट करेंगे।
तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो भी है यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप है अर्न मनी विथ स्टार, ये जो है आपका ऑप्शन यहाँ से जो है मोनेटाइजेशन का ऑप्शन, जो भी आपका स्टार का ऑप्शन है जिससे आप पैसे कमा सकते हैं वो यहाँ से इनेबल कर देंगे। यहाँ से गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपका जो भी रियल नेम है यहाँ से टाइप करना है। तो आपका जो भी फर्स्ट नेम है आपको टाइप कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी कंट्री है तो यहाँ से जो है आपको टाइप कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं यहाँ पे टाइप कर चुका हूँ। ऐसे आप टाइप करके जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे जो है आपको बिजनेस वाले ऑप्शन को चूज नहीं करना है, यहाँ पे इंडिविजुअल को चूज करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक और इंटरफेस ओपन होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो भी सिटी है, यहाँ से पिन कोड, जिप कोड, आपका जो भी है फ़ोन नंबर, ईमेल यहाँ पे टाइप कर देना है। और टाइप करने के बाद आप जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका जो भी एड्रेस है प्राइमरी यहाँ पे फुल यहाँ से आपको टाइप कर लेना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे एड्रेस और फ़ोन नंबर और ईमेल को यहाँ पे टाइप करके यहाँ पे जो परमानेंट अकाउंट नंबर है सिंपली आपको यहाँ पे आपका पैन नंबर ऐड करके आप जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो भी बैंक अकाउंट है यहाँ से ऐड हो चुका है star monetization के लिए। और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका star monetization इनेबल हो चुका है और आपका पासबुक जो है ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से जो है आप अपने Facebook प्रोफाइल को पेज में कन्वर्ट करके आप मोनेटाइज कर सकते हैं और उससे अर्निंग कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने प्रोफाइल पे और दिखाता हूँ यहाँ आपको कि star monetization यहाँ पे इनेबल हुआ है या नहीं है। तो यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक कर लेते हैं और सी डैश वाले ऑप्शन पे जो है क्लिक करते हैं और व्यूज़ एज पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी मेरा प्रोफाइल था यहाँ पे पेज में कन्वर्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री के फॉलोवर्स यहाँ पे हो चुका है। और सी डैश पे क्लिक करके आप जो है यहाँ से परफॉर्मेंस यहाँ पे मोनेटाइजेशन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ads on reels, का ऑप्शन है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। आपका जो भी है यहाँ पे ads on reels या star monetization आपको सेम ही क्राइटेरिया है। यहाँ से गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ से पहले मैं सेटिंग किया हुआ है, यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी star monetization में जो भी इंफॉर्मेशन मैं सेव किया था, यहाँ पे सेम वैसे ही यहाँ पे टाइप कर देना है। आपका जो भी इंफॉर्मेशन है यहाँ से टाइप करने के बाद आप जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका जो बैंक है यहाँ पे लिंक हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं मैन्युअली लिंक बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे सिंपली आपको अकाउंट नंबर को टाइप करना है। अकाउंट नंबर को टाइप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे स्विफ्ट कोड का ऑप्शन आ रहा है। तो स्विफ्ट कोड को कैसे फाइंड करते हैं, इस पे जो है मैं एक वीडियो बनाया हूँ, आप जाके देख सकते हैं कि स्विफ्ट कोड क्या होता है और उसको कैसे फाइंड करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे स्विफ्ट कोड डाल के और लिंक पे आउट मेथड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। लिंक पे आउट ऑप्शन वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऐड टैक्स का ऑप्शन आता है, तो इसको जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ ऐड टैक्स को कैसे फिल करते हैं। सब कुछ डिटेल जो है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में देने देने वाला हूँ।